दोस्तों आज मैं आया हूँ मेघानी नगर मीना बाजार चार रास्ता Ahemdabad Gujrat में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ट्रस्ट है शायोना जन सेवा ट्रस्ट राम रोटी। और यहाँ पर जो है गरीब लोगों के लिए जो है फ्री में खाना दिया जाता है ताकि वो जो है भूखे ना रहे और बहुत अच्छा काम हो रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ मशीन्स दिखाना चाहूँगा जो इस्तेमाल की जा रही है और ये मशीन्स को लगा करके जो है इन्होंने बहुत काम जो है बहुत आसान कर दिया है। जैसे ये मशीन्स भी इनकी सेवा कर रही है। मैं आइए दिखाता हूँ आपको। ये ट्रस्ट में जो ये मशीन चल रही है इस मशीन के बारे में हमें जानना था। तो आपका नाम बताइए सर पहले।
Navneet Desai.
Navneet Desai जी। से ये मशीन क्या, क्या काम करती है इसके बारे में कुछ बताइए।
तो ये ऑटोमेटिक रोटी का मशीन है। ये सिर्फ हाँ, लोहे काट के आप रख दो जो ऑटोमेटिक रोटी तैयार हो जाएगा।
अच्छा। अच्छा और ये मशीन सर कहाँ से ली गई है?
अ, हमारी कंपनी का ही है सर जैक्सन मशीन।
अच्छा ये आप ही की कंपनी का है। ओके तो सर यहाँ पर कौन सी कौन सी आपकी मशीन्स लगाई हुई हैं और क्या क्या काम करती है आप ज़रा
चलो दिखाते हैं अच्छा अच्छा। पहले से आपको स्टार्टिंग से दिखाते हैं। आइए सर हमारे यहाँ पे कौन कौन सी मशीन लगी हुई है हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम दिखाना चाहेंगे आटा मशीन। इसमें सिर्फ आटा डाल दोगे पानी डाल दोगे तेल डाल ऑटोमेटिक ऐसे आटा रेडी हो जाएगा।
जी सर ये कितना आटा गूंद देती है सर?
सर ये बीस किलो की कैपेसिटी का मशीन है। इसको आपको जैक्सन मशीन से छोटा भी चाहिए तो भी मिल जाएगा।
ओके।
ये बीस किलो का है इसमें बड़ा भी आता है छोटा भी आता है।
और सर ये कितने टाइम में गूंद देती है बीस किलो आटा?
पाँच मिनट में सर।
पाँच मिनट में सर।
जी पाँच मिनट में आटा रेडी हो जाएगा।
अच्छा।
और ये आटा रेडी होने के बाद ये डो कटर में लगता है। ये ये भी automatic machine है।
अच्छा।
इसमें सिर्फ इस तरह से गुथा हुआ आटा डालना है ऑटोमेटिक रेडी हो जाएगा।
ओके।
इसमें सर सिर्फ डा, डाल दिया देखो अब ऑटोमेटिक ऐसे कट के आएगी और सारे के सारे डो है ना वो एक जैसे कटेंगे। सिर्फ ऊपर से गुथा हुआ आटा डाल देना।
जी जी जी। ये हाथ से सर बनाते रोटियां बनाते वक्त अक्सर मैंने देखा है लेकिन इसकी भी मशीन आती है ये मैं आज देख रहा हूँ।
जी। <laughs>
और सर ये एक घंटे में लगभग कितना काम कर लेती है?
सर ये डो मशीन है ना एक चार से पाँच हज़ार डो निकाल देती है एक घंटे के अंदर।
चार से पाँच हज़ार डब्बों का बॉल बना देती है एक घंटे में।
एक घंटे में जी।
ओके।
ये ऑटोमेटिक है।
ये ये मशीन सर जैक्सन मशीन की है अभी?
जी जी ये भी जैक्सन मशीन मतलब हमारी ही है।
जी जी जी।
जी इसमें छोटा बड़ा लोहा नहीं होता सारे के सारे लोहे जो होते हैं बोल जो होते हैं वो एक एक जैसे ही होते हैं।
ओके।
बाकी जो रोटी जो बनेगी ये भी सारी की सारी एक जैसी बनेगी सर।
और सर इसमें एडजस्ट करना हो अगर साइज़ वगैरह हमको तो
इसमें भी हमने सेटिंग दिया हुआ है यहाँ पे आप झेंडा बड़ा भी अगर रोटी निकालना है लोहा निकालना है तो यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। पूरा एक सिस्टम दिया हुआ है।
सेटिंग की मदद से जितना भी साइज़ का हमको बनाना है हम बना सकते हैं।
आप देख सकते हो इतना ही मिनटों में कितने सारे लोहे कट के आ गए देखिए।
ये आप देख सकते हैं दोस्तों आप ही स्टार्ट किया था इन्होंने मशीन और आप देख सकते हैं कितना बन गया। और वहां पर देखिए ये जो मशीन है ये भी जैक्सन मशीन का है और ये मशीन आपने देखा अभी आटा गूंदने का मशीन है। और इसके बाद में ये दूसरा मशीन आपने देखा अभी ये जो मशीन है ये डव बॉल कटिंग मशीन है। जैसे हम आ, रोटी बनने से पहले जो है हम आटे के गोल गोल बॉल्स बना लेते हैं उसका ये मशीन है। और ये इसका बना हुआ प्रोडक्ट आप यहाँ पर देख सकते हो।
और बहुत ही फास्ट मशीन लगी दोस्तों मुझे। और सर इसके अलावा नेक्स्ट मशीन?
जी, इसके अलावा ये ऑटोमेटिक रोटी का मशीन है, चलिए दिखाते हैं। ये ऑटोमेटिक है, इसमें ऊपर से लोहा डालना है, ऑटोमेटिक रोटी सीख के निकल जाएगी।
जी। अच्छा।
जो लोहा अपना रेडी हो चुका था इसको यहाँ पे रख दिया। ये लोहा जो रेडी हो चुका था उसको एक एक करके डालना है, ऑटोमेटिक रोटी बन जाएगा।
जी। सर ये रोटी आ, मतलब इतना परफेक्ट गोल कैसे बनता है?
वो अपना जो दो गोल से कटा था ना वो एकदम गोल था, तो उसकी वजह से सारी की सारी रोटी भी गोल आई। इसका कैपेसिटी एक घंटे में एक हज़ार रोटी निकालने का है।
एक घंटे में एक हज़ार रोटी।
जी जी,
और सर ये पूरा सेक करके दे देता है?
कंप्लीट चेक करके आएगा।
जी।
आप देख सकते हो ये जो कस्टमर है, ये जो संस्था है, यहाँ पे फ्री में खाना खिलाते हैं।
ओ जी सर।
ये इतना बेहतरीन तरीके से खिला रहे हैं, देखिए आप।
तो ये आपके मशीन से ही इस्तेमाल है, आपके मशीन से बना हुआ ही रोटी जो है खिलाया जाता है यहाँ।
जी जी जी, क्योंकि आज से इतना पॉसिबल नहीं होता है।
जी सर।
और जो जैक्सन मशीन की मशीन की रोटी का जो क्वालिटी होता है ना, वो तो आप देख ही सकते हैं, सारी की सारी रोटी एक जैसी आएगी।
जी। जी दोस्तों आप देख सकते हैं सारी रोटियां बिल्कुल गोल आ रही हैं।
और इसका एक भी फायदा है, एक ही आदमी इसको चला सकता है, ज़्यादा लेबर भी नहीं चाहिए।
हाँ, एक ही बंदा एक घंटे का हजार रोटियां अगर बना रहा है तो और क्या चाहिए, यानी कि पंद्रह लोगों का काम मशीन से हो जाता है।
जी, आराम आराम से हो जाता है।
दोस्तों आप देख सकते हैं मशीनें किस तरीके से काम कर रही है। और इस संस्था में, ऐसे ये संस्था में मशीनें कब से चल रही है?
सर हो गया ऐसे डेढ़ दो साल तक हो गया सर।
डेढ़ दो साल से दोस्तों ये मशीनें इस संस्था में चल रही हैं। और आप देख सकते हैं किस तरीके से रोटियां यहाँ पर बन रहे हैं, आप देखिए। और यहाँ पर देखिए नीचे आपको दिख जाएगा कितना फास्ट फास्ट जो है रोटियां बन करके तैयार हो रही हैं, वो देखिए फिर। और अंदर आप देखेंगे अगर तो अंदर आप देख सकते हैं किस तरीके से बर्नर जल रहे हैं और रोटियां निकल करके आ रही हैं। ये जो पूरा प्रोसीजर है ये अंदर होता है और ये रोटियां जो है घूम घूम करके आ रही है मेरे ख्याल से दो तीन बेल्ट से, और आपको इस तरह का रोटी बना करके मिल रहा है।
ये वाले।
ये आप देखिए दोस्तों, ये आप देख सकते हैं किस तरीके से बर्नर जल रहे हैं और किस तरीके से ये मशीन काम करती है और रोटियां जो है आपकी बन करके तैयार कैसे होती है। और ऐसी रोटियां बनते हुए मैंने किसी भी किसी भी मशीन में आज तक नहीं देखा जो ऑटोमेटिकली इतनी अच्छी रोटियां बना करके दे सकता है। ये देखिए अभी दोस्तों ये रोटियां कैसे बन रही है आप देख सकते हैं। ये फुली automatic machine है, सिर्फ आपको डव बॉल डालना है और ये मशीन जो है अपना काम कर देती है। ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी गोल और कितनी बढ़िया रोटीज बन करके निकल रही है इसमें से। दोस्तों ऐसी रोटीज अगर आप भी बनाना चाहते हैं या फिर आप देना चाहते हैं किसी संस्था को या फिर किसी गुरुद्वारे को, तो अगर आप कोई नेक काम भी करना चाहते हैं तो भी आप इस मशीन को लेकर के दे सकते हैं। और दोस्तों इसी के साथ साथ में ये जो मशीन यहाँ पर आपको दिख रही है ये जैक्सन मशीन से है। आप किसी संस्था के लिए, किसी हॉस्पिटल के लिए, किसी गुरुद्वारे के लिए, मंदिर मस्जिद जैसी जगहों पर, या फिर आपका कोई होटल है, रेस्टोरेंट है, या फिर दोस्तों आप कहीं पर ये मशीन को लगाना चाहते हैं, जैसे आपका कोई कैंटीन है, तो भी ये मशीन आपके लिए रेस्टोरेंट ढाबास पर बहुत ही कारगर हो। और ऐसी मशीन्स का इस्तेमाल करके आप एक घंटे का एक हज़ार तक रोटीज आप बना सकते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन पर हम जैक्सन मशीन्स का नंबर दे रहे हैं जिसपे आप ये मशीन के बारे में जान सकते हैं। और अगर आपको इससे भी बड़ी मशीन चाहिए तो आप वो भी जान सकते हैं, अगर आपको और छोटी चाहिए तो आप वो भी ले सकते हैं। तो कुछ भी अगर आपको जानकारी चाहिए तो जैक्सन मशीन्स के नंबर पर ज़रूर कॉल कीजिए।
फिर मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।